अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मुस्तफ़ा अलवी और आप देख रहे हैं YouTube channel ALVi agriculture farm। तो जनाब आपको आज जिस चीज़ के बारे में बता रहा हूं, ये G1garlic है। एग्रीकल्चर के मैदान में इसने बड़ी धूम मचाई हुई है और ये बड़ा महंगा फ़रोख्त होता है। और ये एकड़ में कितना निकलता है, इसको क्या खादें डाली जाती हैं और किस मौसम में ये लगता है और इसको कौन कौन सी मेडिसिन यूज़ करवाई जाती है, ये सारा कुछ जानने के लिए हम जो यहाँ के किसान हैं जिन्होंने ये G1garlic लगाया है, उनसे आपकी बातचीत करवाते हैं। तो जी अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम।
जी सर, पहले अपना नाम और तारुफ़ करवाइएगा।
मोहम्मद अशरफ मेरा नाम है।
जी जी, ये कहाँ पे आपने किस मौज़ा में लगाया हुआ है?
ये
ये जो ये गार्लिक की फसल है, ये कौन सा गांव है?
ये करबाट गाँव है।
ये करबाट गांव है। तो ये जो गार्लिक है आपने पहली दफ़ा लगाया है?
जी, पहली दफ़ा लगाया है।
तो जनाब हमें बताइएगा, हमारे व्यूवर्स आपको देख रहे हैं और ये जानना चाहेंगे कि ये G1 आजकल बड़ा मशहूर है, तो ये कितने रुपए केजी आपने लेके लगाया था?
ये चार हज़ार रुपये किलो फी किलो लगाया है।
चार हज़ार रुपये किलो।
हाँ, दो कनाल जगह है और दो सौ किलो लगा है।
सर मानने को नहीं आता कि ਹੋਵੇ ਥੋਮ ਤੇ ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ।
ਸਾਰੇ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਰੇਟ ਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਰੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੋਂ ਖਰੀਦਿਆ ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਪਹਿਲੇ ਖਰੀਦਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ।
ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਲਾਇਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋ ਲੱਗਾ ਜੀ?
ਇਹ ਦੋ ਸੌ ਕਿਲੋ ਲੱਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ।
ਦੋ ਸੌ ਕਿਲੋ ਲੱਗਾ।
ਜੀ।
ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਤੇ ਬੀਜ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੇ ਚਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਕਿਲੋ ਤੇ ਲੱਖਾਂ 'ਚ ਗੇਮ ਚੱਲ ਗਈ ਜੀ।
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ।
ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਵੇਖਦੇ ਜੀ, ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਿਲੋ 'ਚ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗਾਰਲਿਕ ਹੈ?
ਇਹ ਕਿੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਰ ਸੌ ਕਿਲੋ।
ਚਾਰ ਸੌ ਕਿਲੋ ਕਿ ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ?
ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ।
ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ।
ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ।
ਠੀਕ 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 ਠੀਕ, ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ ਇਹ ਬਹੁਤ ਨਿਕਲਦਾ ਜੀ।
ਚਾਰ ਸੌ ਮਣ।
ਤੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਕੱਚਾ ਨਿਕਲਦਾ ਵਾ ਉਦੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਲੋ ਵਿਕਦਾ ਵਾ?
ਇਹ ਅੱਠ ਸੌ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਕੱਚਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ਾ।
बिल्कुल ताज़ा।
ਹਾਂਜੀ।
ज़बरदस्त हो गया जी। जी व्यूवर्स, आप देख रहे हैं ये इन्होंने गार्लिक की जो फसल लगाई है, ये बताया जा रहा है कि G1garlic है। इसका आप पौधे का तना चेक करें, नीचे ये सारा चेक करें। इनसे पूछते हैं कि इन्होंने किस मौसम में लगाया, तो ये क्या क्या इन्होंने नीचे डाला है, सारी तफसील से इनसे पूछते हैं। माशाल्लाह ये किचन गार्डनिंग किसी फार्म हाउस पे की है, तो ज़बरदस्त यहाँ पे बिल्कुल करना चाहिए। जो फार्म हाउसेज़ की जगह है उनको यूज़ करना चाहिए और इन्होंने तो जिस मकसद के लिए यूज़ किया है वो तो मकसद ज़बरदस्त है जी। तो मुझे आप बताइएगा जी कि ये आपने बताया कि दो सौ किलो आपने लेके लगाया और ये दो कनाल की जगह पर है, यानी कि ये आठ सौ किलो एक एकड़ पे लगा।
जी।
ठीक है, और एकड़ आपने बताया कि चार सौ मन निकलता है।
ਮਣ। ਜੀ।
तो उस हिसाब से पैसे तो जी करोड़ों में चले जाते हैं।
ज़ाहिर बात है खर्चा इतना होना तो फिर पैसे इसी मकसद के लिए बंदा लगाता है ना, बीज महंगा है।
हाँ जी, बीज बहुत महंगा है, ठीक है। तो हमें ये बताइएगा कि इसके नीचे जब आपने इसको काश्त किया है तो इसके नीचे कौन कौन सी खादें डाली हैं?
इसमें पहले तो तकरीबन दस दफ़ा रूटर चला है, फिर डिस्के चली हैं दो दफ़ा, फिर हल चला है इसके अंदर चार पाँच दफ़ा, तो उसके बाद आधी बोरी डीएपी है इसके अंदर दो कनाल के अंदर।
जी जी। जी जी। जी जी। आधी बोरी दो कनाल के अंदर आपने डीएपी नीचे डाला।
डी डीएपी के नीचे डाली है, यूरिया डाली है बारह किलो, बारह किलो यूरिया डाली है, यूरिया कम डाल
हम्म। बारह किलो यूरिया डाली है। यूरिया कम डाला आपने, ठीक है। पच्चीस किलो आपने डीएपी डाल दिया दो कनाल पे और बारह किलो आपने यूरिया डाल दिया, ठीक हो गया।
जी यूरिया।
फिर आपने खेले निकाल दी इसकी,
फिर खेलियाँ ट्रैक्टर से खेलियाँ निकाली हैं इसकी, फिर ये उसके ऊपर ये लगाया,
ठीक हो गया। तो ये मशीन से लगाया या हाथों से?
हाथ से आप लगाया, हाथ से लगाया, हाथ से लगाया।
हाथों से लगाया है, तो ठीक हो गया जी। बहुत शुक्रिया जी। हम अपने व्यूवर्स को आप बताते हैं बाकी चीज़ें जी। तो व्यूवर्स, अशरफ साहब जैसे आपको बता के गए हैं कि ये माशाल्लाह से कितनी प्रोडक्शन देता है। एक एकड़ से 400 मन इसकी एवरेज आती है। और ये उन्होंने अक्टूबर की 10 तारीख को लगाया, इसको लगे को आज जो है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, सवा दो महीने हो चुके हैं। आज 28 दिसंबर है। तो इसकी जो बर्दाश्त है वो जी आपको अप्रैल के महीने में होती है, जब गंदम की कटाई हो जाती है या हो रही होती है, अप्रैल के महीने में इसकी बर्दाश्त होती है। इसकी हार्वेस्टिंग जो है ये अप्रैल 10 और 12 के दरमियान में हो जाती है। तो इसकी जो नीचे गंडा है जो बहुत लेट बनता है, अभी तो ये थुरी ही होती है। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये अभी जस्ट एक तना है नीचे, ठीक है। तो बहुत लेट जाकर ये नीचे जो है वो बल्ब बनाना शुरू करता है। स्टार्टिंग में ये जो है वो पौधे को ताकत देता रहता है। और इसकी जो एक जो बल्ब है वो तीन बल्ब जो है वो एक किलो को जी आते हैं। दो से तीन बल्ब एक किलो एवरेज आती है जी इनकी, इतने यानी कि इसका वज़न है। और ये जैसे प्याज इतना मोटा होता है, ये मीडियम साइज़ का जो प्याज होता है उसकी जसामत का ये गार्लिक, ये थोम निकलता है। तो किसानों के लिए ये बड़ी एक अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका सीड बहुत महंगा है। इसको कब ख़रीदें? आपने कम लोएस्ट इन्वेस्टमेंट पे आप इसको ख़रीदना भी चाह रहे हैं, लगाना भी चाह रहे हैं। तो व्यूअर, जब ये नया नया आया था 2019 में तो ये पाँच सौ रुपये किलो था सूखा हुआ। लेकिन उसके अगले साल 2020 में जब ये इसकी कल्टीवेशन हुई तो इसका रेट चला गया व्यूवर्स आठ सौ रुपये गिले का, ठीक है। जब ये आठ सौ रुपये गिला सेल हुआ तो 2000 अब है 21। तो अब जी इन्होंने 2021 में पाँच हज़ार रुपये के जी उन्होंने रेट बताया। जब इन्होंने लिया तो इन्होंने चार हज़ार रुपये किलो लिया, ठीक है। तो बताने का मकसद है जब ये 2020 की जब फ़सल ये अप्रैल में कल्टीवेशन हुआ था इसको तो ये जनाब इन्होंने सारे ज़मींदार जितने भी जिन्होंने ये लहसुन की ये वाली फ़सल लगाई थी तो इन्होंने आठ सौ रुपये गीला भूख समेत, ये जो भूख है ये इसको भूख कहते हैं जी, इसका जो तना है तो इतनी नीचे बल्ब और ये भूख समेत कच्चा जो है ये आठ सौ रुपये किलो बिका था। ठीक दस दिन के बाद, बारह दिन के बाद भूख साथ ही थोड़ा सा खुश्क हो के इसका रेट चला गया जी दो हज़ार रुपये किलो और फिर तेईस सौ रुपये काफ़ी अरसा इसका रेट रहा। जब इसका ऊपर से ये तना खुश्क हो गया अच्छी तरह और ये तना काट लिया गया, नीचे सिर्फ बल्ब रह गया, तो इसका जो रेट था वो पैंतीस सौ रुपये किलो पर चला गया। ये इतना क्यों महंगा है, इतना रेयर क्यों है? तो अभी ये सिर्फ सीड की गेम इसके साथ खेली जा रही है। अभी मंडी में ये सीड, ये वाला गार्लिक आपको नज़र नहीं आएगा। इतना बड़ा गार्लिक जस्ट हमारे पास जो आता है वो हरनाई गार्लिक होता है और हरनाई गार्लिक जो बड़ा चाइना थोम जिसे बोलते हैं, पहले वही लगता था। और ये हरनाई का जो एरिया हमारा पाकिस्तान का, बलोचिस्तान का, ये सारा वहाँ पे जो है वो हरनाई की जो है फ़सल काश्त होती है। ये थोम वहाँ का हरनाई का, उसको हम हरनाई कहते हैं। बेसिकली ये चाइना थोम भी हम कहते हैं इसे कि चाइना का गार्लिक का मोटा मोटा जो हम हम स्टोर वगैरह शॉप वगैरह से लेते हैं अपने बनाने के लिए वेजिटेबल <clears throat> जब पकाते हैं तो वो जो मोटे वाला। लेकिन देसी थोम की अपनी ही एक क्वालिटी है, तसीर है, उसको हांडी में जब डाला जाए देसी को तो उसका एक अपना ही जायका है। बहरहाल ये थोम जब मार्केट में पिछले तीन सालों से लग रहा है, जिन्होंने खाया है टेस्ट उन्हीं को पता होगा, मैंने तो इसको जो है खाया नहीं अभी तक। कुछ लोग कहते हैं ये देसी टाइप है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि इसको अमेरिका में और यूरोपियन कंट्री में वेजिटेबल या बिरयानी के अंदर डाला जाता है और साबत यानी कि छील कर साबत एक थुरी को डाला जाता है और इसको चम्मच के साथ चावल के साथ लगा के खाया जाता है। ये यानी कि इस पर्पज़ के लिए है यूरोपियन कंट्री और अमेरिका में। अमेरिका में इसे जी Elephant Garlic के नाम से भी जाना जाता है आ, और यूरोपियन कंट्री में भी इसे Elephant Garlic के नाम से जाना जाता है। जबकि पाकिस्तान में जी NARC जो हमारा नेशनल अदारा है जो कि ज़राई लिहाज से रिसर्च इंस्टीट्यूट है, NARC इस्लामाबाद में जो है चक शहजाद के अंदर जो वाक़या है, जो कि ज़राअत के अंदर माशाल्लाह से इस वक्त उन्होंने बहुत अपना लोहा मनवाया है। वहाँ पे इसको जी इस इसके ऊपर इसके पोलन के साथ जो खिलवाड़ करके एक नई ब्रीड बनाई गई है जिसको G1garlic का नाम दिया गया है और इसकी पैदावार में भी इजाफ़ा किया गया और इसका जो थोम का जो छिलका है इस लहसुन का, उसको गोल्डन बनाया गया, ठीक है, गोल्डन देसी टाइप। तो आपने हरनाई थोम या चाइना का थोम जब देखा है तो वो वाइट होता है, मोटा होता है, वाइट होता है। उसमें भी कुछ थुरियाँ गोल्डन गोल्डन नज़र आती हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो वाइट होता है। लेकिन इसको इन्होंने हमारे N A N A R C वालों ने पोलन के साथ, इसके साथ जो खिलवाड़ कोई गेम शेम करके जैसे जेनेटिकली चीज़ें करते हैं लेबॉर्ट्री के अंदर, तो इसको जनाब उन्होंने जो डेवलप किया है वो इन्होंने इसको देसी टाइप बनाने की कोशिश की है और ये देसी थोम बन चुका है। तो सुनने में आया कि ये कड़वा तुर्श कड़वा है और बड़ी अच्छी चीज़ बन चुकी है। तो मैं चाहूँगा कि जहाँ पे दूसरे किसान इसको लगा कर देखें, ये वाला जो रकबा है आप देख रहे हैं सिर्फ दो कनाल पर इन्होंने फ़र्स्ट टाइम लगाया है और जिन्होंने पाकिस्तान में पिछले साल एक एकड़ लगाया उन्होंने इससे डेढ़ करोड़ रुपए अर्न किया। तो माशाल्लाह से एक एकड़ से डेढ़ करोड़ रुपया अर्न करना बहुत बड़ी बात है। और पिछले साल इसका जो रेट था पाँच सौ रुपये किलो था, जबकि इस साल इसका जो रेट है वो चार हज़ार से पाँच हज़ार पर तजावज़ कर चुका। और ये रेट कौन निकालता है? ये डिमांड एंड सप्लाई पे होता है। अगर इस साल पाकिस्तान में लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा लगाया होगा तो इसका रेट नीचे की तरफ आएगा। लेकिन अगर ये देखिए जी पाँच सौ रुपये किलो भी बहुत रेट है, आप मल्टीप्लाई कर लें कि ये गीला थोम चार सौ रुपये निकलता है मन, चार सौ मन निकलता है एक एकड़ से। तो अगर इसको सुखा कर ये दो सौ मन भी रह जाए, यानी कि हाफ हाफ आधा सूख जाए, तो दो सौ छोड़ के आप सौ मन भी लगाएं जी, जब खुश्क हो जाए, ड्राई हो जाए, तो सौ मन आप मल्टीप्लाई उसको पैंतीस सौ इस, इस साल रेट था, आप सौ को पैंतीस सौ रुपये किलो के हिसाब से, यानी कि एक मन में चालीस किलो होते हैं, तो चालीस किलो को जब आप मल्टीप्लाई करते हैं पैंतीस सौ रुपये से और पैंतीस सौ से जब कर लेंगे, मन का रेट निकाल लेंगे, तो मन के बाद आपके पास जब मन का रेट चालीस किलो मल्टीप्लाई पैंतीस सौ, तो आपके पास मन का रेट आ जाएगा कि कितने का मन है। तो मन के बाद आपने सौ मन, यानी कि जो अमाउंट आनी है चालीस मल्टीप्लाई पैंतीस से, उसको मल्टीप्लाई सौ से करना है बाद में। तो उस अमाउंट को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके सामने एग्जैक्ट फिगर आ जाएगी कि एक एकड़ में आप ये कमा रहे हैं। हमने देखे चार सौ मन अगर निकला तो उसको सौ मन ले आए, हमने तीन हिस्से उसके सुखा दिए और हमने ऑब्ज़र्व किया कि वो सौ मन हमारे पास रह गया। तो गीला थोम जी चार सौ मन अगर निकला या तीन सौ मन निकला तो गीला आठ सौ रुपये किलो गया भूखों समेत, ठीक है। और अगर हम इसका रेट लगा लें जी कि इस साल इसका रेट एक्सपेक्टेड है जी, अगर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा किसानों ने लगाया है तो ये जी पाँच सौ रुपये किलो इसका रेट हो जाएगा। तो फिर भी पाँच सौ मन निकले और पाँच सौ रुपये किलो भी इसको ये बिकता जाए तो फिर भी बहुत ज़्यादा अमाउंट है। तो व्यूवर्स, हमारे किसानों के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है। इंडिया में भी इसकी काश्त हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है और।
हमारी ज़राअत आपको पता है कि इंडिया से हम काफ़ी पीछे हैं। जैसे हम मिसाल देते हैं जी, हम गोरे से सौ साल पीछे हैं तो इंडिया से अभी हम लोग, हम आज़ाद तो एक ही दिन हुए हैं, यानी कि एक दिन छोड़ के अगले दिन इंडिया आज़ाद हो गया, हम एक दिन पहले आज़ाद हो गए हैं। लेकिन वो हमसे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में बहुत आगे हैं, आईटी में वो बहुत आगे हैं हमसे। तो हम उनकी तरफ देखते हैं, उनकी वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, फिर इस तरफ आते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में अपने व्यू किसान भाइयों को बताऊंगा कि क्या क्या लगाना चाहिए, कौन सी फसल लगाएं और हम बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। इस तरह की रवायती फ़सलों से हम लोग गंदम की काश्त बिल्कुल करनी चाहिए। हमारा ज़रई मुल्क है, लेकिन गंदम वहाँ पे करनी चाहिए काश्त। हमारा एक डिपार्टमेंट होना चाहिए कि इन एरियो में गंदम की पैदावार अच्छी आती है तो यहाँ पे गंदम काश्त कर लें, ठीक है। तो वो एरिए वहाँ पे गंदम ही काश्त हो। तो बाज़ जगह देखी जाए कि यहाँ पे जी चावल काश्त होता है तो ये वाला रीजन जो है ये चावल के लिए मखसूस किया जाए। तो हम लोग डिवाइड करके अपने पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ फ़सलें ले सकते हैं, जिसकी वजह से हम लोग नुकसान से बच सकते हैं। जब डिमांड एंड सप्लाई जो है उसको, उसका एक तवाज़ुन होगा तो फिर किसी भी चीज़ का रेट डाउन नहीं होगा। हमारा किसान अच्छा खाएगा, अच्छा पिएगा और अच्छा अर्न करेगा। किसान खुशहाल तो पाकिस्तान खुशहाल, क्योंकि यहाँ पे हम सत्तर फ़ीसद जो है हम लोग डिपेंड करते हैं अपनी एग्रीकल्चर चीज़ों पर। और आपने सुना होगा, पढ़ा होगा जब हम पाँचवीं छठी क्लास में थे कि ज़राअत पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी है। तो अगर रीढ़ की हड्डी दर्द हो या रीढ़ की हड्डी ही कमज़ोर हो जाए तो हम लोग पीछे की तरफ चले जाएंगे। तो अगर हमारी ज़रई यूनिवर्सिटियाँ या हमारे जो बड़े हैं ज़राअत के अंदर, वो अगर हमारे हुक्मरानों को ये बता दें कि आप रीजन वाइज डिवाइड कर दें कि ये वाला इलाका, जैसे कि चावल के अंदर नारंग मंडी, हाफ़िज़ाबाद, गुजरांवाला, ठीक है, सियालकोट और ये वाला एरिया, नहरी एरिया जो हैं ये चावल के अंदर मशहूर है, यहाँ का चावल भी बहुत मशहूर है। तो यहाँ इन हिस्सों में चावल की काश्त की जाए। और पंजाब के, जनूबी पंजाब के जो एरिया, यहाँ पे बारिशें कम होती हैं और पानी तो मौजूद है लेकिन बारिशें बहुत कम होती है, तूफ़ान कम आते हैं, वहाँ पे गंदम की काश्त हो जाए, ठीक है। आजकल ड्रिप इरीगेशन का सिस्टम आ गया है, गन आबपाशी का सिस्टम आ चुका है। आपने सऊदी अरब में आप अगर देखें तो उन्होंने सहरा के अंदर सर्कल बनाए हुए हैं जो कि रेन करते हैं। उन्होंने ऐसी मशीनरी लगाई हुई है। अगर आप आप लोग अगर लाहौर मोटरवे एम टू से इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हो तो आप देखेंगे कि पिंडी भट्टियाँ की तरफ जो है वहाँ पे निशात मिल के जो ऑनर है मियाँ मंशा साहब, उन्होंने कुछ लैंड ली थी जो कि रेतली थी दरिया के ऊपर, ठीक है। तो उन्होंने वो वहाँ पे जो ज़राअत का जो सिलसिला अपनाया, वहाँ पे पानी नहीं था, दरिया के ऊपर थी ज़मीन, तो वहाँ पे पानी नहीं चढ़ता था दरिया का भी या नहर का भी किसी का भी। तो उन्होंने वहाँ पे जो सिस्टम लगाया है वो आपने देखा होगा जो वहाँ से गुज़रते हैं कि उन्होंने गोल गोल सर्कल की मशीनरी है और वो पाइपिंग के ज़रिए नीचे टायर लगे हुए हैं और वो घूमती है पूरे रकबे के इर्द गिर्द और बारिश करती जाती है। और खादें और पानी वो बारिश के ज़रिए ही, मसनूई बारिश के ज़रिए ही देते हैं। तो हमें भी ज़राअत को अगर अपनाना है तो जदीद और ज़रई यूनिवर्सिटियों से हमें थोड़ा बहुत तजर्बा और हमें कोर्सेज़ वगैरह करने चाहिए और हमारे हुक्मरानों को एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ से हमारे लोगों को करवाने चाहिए छोटे छोटे कोर्सेज़। तो बातें काफ़ी लंबी हो जाती हैं मेरी जी। आ, मेरा जो चैनल है ये हकीकत पर मबनी आपको वीडियो अपलोड करता रहेगा और डेली बेस पे हमारी एक वीडियो आती है जो कि किसी न किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन होती है। हम लोगों ने पोल्ट्री से स्टार्ट किया और एग्रीकल्चर, हमारे जो यूट्यूब चैनल का नाम भी ALVi Agriculture farm है और हम इसको एग्रीकल्चर बहुत वसी डिपार्टमेंट है, इसमें ज़मींदारा भी है, इसमें जो है मुर्गबानी भी है, इसमें डेयरी फार्मिंग भी है और इसमें वर्कशॉप भी आपको आगे चलकर जो वर्कशॉप हुआ करेंगे उसमें भी आपको लेकर जाया करेंगे और उस पर भी वीडियो बनाया करेंगे कि हमें हमारे जो बेरोज़गार लोग हैं, नौजवान नस्ल है, उनको कैसे आगे चलना है, क्योंकि जॉब्स अपॉर्चुनिटी बहुत कम है पाकिस्तान में और हम अपने पैरों पर कैसे खड़े हो सकते हैं। तो ये सब कुछ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करेंगे और बेल आइकॉन जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो वीडियो मेरी लंबी ज़रूर होती है, मेरी छोटी से छोटी वीडियो भी बारह तेरह मिनट की होती है, लेकिन इन्फॉर्मेटिव होती है। मेरी कोशिश होती है जो मेरे पास नॉलेज है मैं आप लोगों को ट्रांसफ़र कर दूँ। तो बहुत शुक्रिया। आ, हम अगली जो वीडियो बनाएंगे उसके ऊपर जस्ट किसी खेत पे खड़े होकर जस्ट ऐसे बताएंगे। मैं कोशिश करूँगा कि उसी जिस वीडियो बनानी है उसी खेत पे जाके वीडियो बनाई जाए कि सोयाबीन की काश्त पाकिस्तान में हो रही है और सोया सोयाबीन मार्केट में एक सौ बीस रुपये किलो सेल हो रहा है। लगा लें किसान का सत्तर रुपये या अस्सी रुपये किलो सेल हो तो बहुत बड़ी अमाउंट बनती है। तो जैसे G1garlic की फ़सल के अंदर खड़े हैं तो G1garlic के बारे में आपको अशरफ साहब ने बताया जो कि ये इस फार्म हाउस को देखभाल कर रहे हैं। तो उन्होंने बताया कि ये इतने का हमने लिया है तो और इतने मन निकलता है, ठीक है। तो सोयाबीन की काश्त बहुत अच्छी है, पपाया की फ़सल पाकिस्तान पूरे में हो सकती है, यानी कि पंजाब के वस्ती पंजाब में, यानी कि जो हमारा वस्त पंजाब है और सिंध सारे में पपाया की फ़सल बहुत है और पपाया की फ़सल बारह से तेरह लाख आपको प्रॉफिट दे सकती है एक साल के अंदर अंदर। इस तरह और भी बड़ी चीज़ें हैं जी। फिशरी के अंदर आप आ जाएँ, बायोफ्लॉक फ़िश फार्मिंग है, ठीक है, काफ़ी चीज़ें हैं। ये आपसे सारा कुछ हम डिस्कस किया करेंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। अल्लाह पाक आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। और जो वीडियो के आखिर तक जुड़े हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मेरी वीडियो वॉच की। तो इंशाअल्लाह कोशिश यही है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी रोज़गार कमाने के बारे में दी जाए जी। बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा।